नमस्कार, dhyeya ias में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम भारत की चीन के साथ सीमा सुरक्षा रणनीति का विश्लेषण कर रहे हैं, विशेष रूप से उत्तरी और पूर्वोत्तर सीमाओं पर बढ़ती चीनी आक्रामकता के संदर्भ में। पिछले एक दशक में भारत को डोकलाम और गलवान जैसे क्षेत्रों में चीन की आक्रामक कार्रवाइयों के कारण कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा है। इन संघर्षों में चीन द्वारा एक प्रमुख रणनीति को अपनाया गया, जिसे सलामी स्लाइसिंग रणनीति के रूप में जाना जाता है। आइए सबसे पहले हम यह समझते हैं कि सलामी स्लाइसिंग रणनीति क्या है। सलामी स्लाइसिंग रणनीति के तहत किसी क्षेत्र पर कब्जा करने के लिए एक समग्र रणनीति को छोटे-छोटे आयामों में विभाजित कर लिया जाता है। सामान्य रूप से गैर कानूनी गतिविधियों को लागू करने के लिए इस प्रकार की रणनीतियों का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि एक ही बार में कोई कार्रवाई करना गैर कानूनी होगा। हालिया घटित कुछ घटनाक्रमों के उदाहरण देखें तो चीन ने इसका प्रयोग तिब्बत का अधिग्रहण, अक्साई चीन पर कब्जा करने और पारासेल द्वीपों पर नियंत्रण करने जैसी कार्रवाइयों में किया है। इसके अलावा उत्तराखंड, पूर्वी लद्दाख और भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्रों में भी चीन ने सलामी स्लाइसिंग रणनीति का उपयोग किया है। चीन की इन बढ़ती कार्रवाइयों ने भारत के लिए नई रक्षा चुनौतियां उत्पन्न की हैं, जो सीमा सुरक्षा के लिए एक व्यापक और बहुआयामी दृष्टिकोण की आवश्यकता की मांग करती हैं। यद्यपि कूटनीति और सैन्य वार्ताएं संघर्ष समाधान के लिए महत्वपूर्ण हैं, लेकिन यह सीमा संबंधी मुद्दे को पूरी तरीके से हल नहीं कर सकता है। इसके लिए एक मजबूत सैन्य बल और सटीक कूटनीति चीन से निपटने में ज़्यादा कारगर साबित होगी। नाथुला, सुमदोरोंगचू, डोकलाम और गलवान जैसी झड़पें कूटनीति और सैन्य ताकत के संयोजन की प्रभावशीलता को उजागर करती है। हालांकि दोनों देशों के बीच वर्तमान गतिरोध ज़्यादा बढ़ गया है, जो समग्र संबंधों को प्रभावित कर रहा है। इसके बावजूद सीमा पर भारत के शांति प्रयासों ने दोनों देशों को अपनी स्थिति मजबूत करने में मदद की है। चीन ने इस दौरान अपनी बुनियादी सुविधाओं और सैन्य क्षमताओं का विस्तार किया है, जिसके कारण हाल ही में भारतीय बलों की भारत चीन सीमा पर बड़े पैमाने पर तैनाती करनी पड़ी। भारत की यह जवाबी कार्रवाई चीन को जवाब देते हुए शांति बनाए रखने के लिए भारत की प्रतिबद्धता को दर्शाती है। हम अब चीन के उन रणनीतिक बदलावों को समझने का प्रयास करते हैं जिससे भारत सीमा सुरक्षा की समस्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है।
चीन की बढ़ती वैश्विक छवि और ठीक इसके विपरीत अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भारत की बढ़ती स्थिति को स्वीकार करने की चीन की अनिच्छा ने दोनों देशों की बातचीत को एक जटिल मोड़ पर लाकर खड़ा कर दिया है। आपने देखा होगा कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में चीन अनुपस्थित था। चीन के प्रतिनिधि शी जिनपिंग की अनुपस्थिति चीन के इस असंतुष्टि की पुष्टि करती है। इसके अलावा चीन के द्वारा भारतीय सीमा के पास अपनी सैन्य क्षमताओं को मजबूत करना, विशेष रूप से पूर्वी लद्दाख और अरुणाचल में देपसांग के करीब और तिब्बत में अपनी उपस्थिति का विस्तार दोनों देशों के बीच दूरियां बढ़ा रहे हैं। चीन की रणनीति में यह बदलाव इस क्षेत्र में उसकी दीर्घकालिक महत्वाकांक्षाओं का संकेत देता है। अब समस्या यह है कि चीन के साथ भविष्य के किसी भी संघर्ष का परिणाम एक स्थानीय झड़प से आगे बढ़कर युद्ध में परिणत हो सकता है, जिससे भारत की सैन्य प्रतिरोध और अंतर्राष्ट्रीय स्थिति प्रभावित हो सकती है। अतः इन चुनौतियों का सामना करने के लिए भारत क्या कर सकता है, आइए अब इसकी चर्चा करते हैं। इन चुनौतियों से निपटने के लिए भारत को एक व्यापक राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति विकसित करने की आवश्यकता है। पारंपरिक निरोध को मजबूत करने के लिए इस रणनीति में थल सेना, वायुसेना, नौसेना और राष्ट्रीय शक्ति के अन्य तत्व भी शामिल होने चाहिए। ब्रिक्स में भारत का वैश्विक नेतृत्व इसके आत्मविश्वास को दर्शाता है। अपनी स्थिति सुरक्षित करने के लिए भारत को स्पष्ट और व्यापक सुरक्षा रणनीति अपनानी चाहिए। चीन, पाकिस्तान आर्थिक गलियारा, तिब्बत की संप्रभुता, ताइवान के संबंध में एक चीन नीति जैसे क्षेत्रीय मुद्दों पर भारत को खुली बातचीत करनी चाहिए, क्योंकि अधिकांश राष्ट्र चीन के खिलाफ भारत के पक्षधर हैं। आर्थिक वृद्धि और विकास के प्रति भारत की प्रतिबद्धता सराहनीय है, लेकिन यह सैन्य ताकत की कीमत पर नहीं होनी चाहिए। अकेले आर्थिक विकास सुरक्षा खतरों को कम नहीं कर सकता। भारत की सैन्य क्षमताओं को मजबूत करने में देरी महंगी साबित हो सकती है, क्योंकि चीन का विशाल रक्षा बजट और उसके आधुनिकीकरण के प्रयास भारत के पारंपरिक प्रतिरोध के लिए जोखिम पैदा करते हैं। अतः भारत के रक्षा बजट का पुनर्मूल्यांकन अनिवार्य है। इस चर्चा में बस इतना ही। धन्यवाद।